All in one Sunil Khare YouTube channel में आपका स्वागत है दोस्तों। आज आप जिस वनस्पति को देख रहे हैं, ये आप शायद पत्तों से पहचान पाएँगे, पर मैं आपको बता देता हूँ कि ये है बथुआ। जी हाँ, भारत के लगभग सभी क्षेत्रों में इसकी साग लोग बड़े चाव से खाते हैं और आप लोग चौंक जाएँगे कि ये बथुआ जो है कितना प्रभावी और लाभदायक है।
आप ये देख रहे
ये है बथुआ का पौधा और इस बथुए के पौधे में से हमने ये नरम नरम पत्तियाँ जो है छांट ली हैं और छांटने के बाद हमने जो है ये इस तरह से ये इसकी कटिंग कर ली है। तो ये जो कटिंग है, आप चाहें तो आलू प्याज के साथ फ्राई कर सकते हैं, सूखी साग बन जाएगी। आज हम आपको इसकी रेसिपी में जो लेकर के आए हैं वो है दाल भाजी। तो ये हमारी रेसिपी आज आपको जो है एक एक करके हम बिंदुवार जो है आपको स्टेप बताने जा रहे हैं। तो ये बथुआ की हमने कटिंग कर ली है। अब आगे तो ये हमारा जो अगला स्टेप है उसमें ये हम जो है मूंग की दाल शुद्ध कढ़ाई में रख के जो है इसको पका रहे हैं सीधा सीधा। कुकर में पका लेते पर वो फ्लेवर नहीं आएगा, इसलिए हम इसको डायरेक्ट जो है पका रहे हैं। इसको पकने के बाद हम इसको साइड में रख देंगे।
तो ये जो है हमने मूंग की दाल इसलिए ली है कि मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ कि मूंग दाल जो है वो पकने में कम समय लेती है। फिर भी आ, अगर चूल्हे पे आप इसको पकाएँगे तो इसमें 20 मिनट तो कम से कम लगता ही है। आप देखें कि इस तरह से ये हमें ढकना नहीं है, ये प्रॉपरली हमें पकाना है। क्योंकि जब आप सेहत की बात करते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि कुकर में पकाई हुई जो दाल है वो आपकी सेहत के लिए सबसे ज़्यादा हानिकारक है। और ये इत्तेफाक कहें या इसको दुर्भाग्य कहें, अब कुकर के बिना लोगों का जो है खाना नहीं बन रहा है। और यदि आप कुकर इस्तेमाल भी करते हैं तो कुकर की दाल जब आप इसको फ्राई करें, कुकर से तो सीधे दाल खाना एक जहर ही है एक हिसाब से। तो मैं बिल्कुल आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहूँगा कि आप कुकर की दाल बिल्कुल ना खाएँ, ये मेरा आपसे अनुरोध है।
और यदि आप जब चूँकि कुकर के बिना कोई उपाय नहीं है तो आप कुकर से दाल निकाल के और उसको कढ़ाई में अच्छे 10 से 15 मिनट तक यदि आप उसको फ्राई करके और पका लेंगे तो फिर वो निर्दोष हो जाएगी। तो कई लोग क्या करते हैं कि कुकर में पक गई और बिना फ्राई करे उस पर सीधे डायरेक्ट खा लेते हैं तो वो आपकी सेहत को जो है बहुत ज़्यादा हानिकारक है। ये आप लोग बिल्कुल अच्छे से सुन लीजिएगा, ध्यान रखिएगा।
ये इसमें ये ध्यान देना है कि ये बिल्कुल जो है इसी तरह जो है खुली पकना चाहिए। और मैं आपको बता दूँ कि दालें हमेशा जो है ऐसे ही पकनी चाहिए। कुकर में तो हम उनको जो है पकाते नहीं हैं, वो फूल जाती हैं बस। और ये हमें देखना है, ये जैसे ही पकती है तो हमारा अगले स्टेप जो होगा वो होगा इसकी फ्राई का। और इसमें दाल और भाजी हम जो दोनों को फ्राई कर देंगे। अभी है थोड़ा सा बीच में कच्चा, थोड़ा और लगेगा इसमें, लगभग पंद्रह से बीस मिनट लगता है इसमें, टाइम लगता है एक्चुअल, क्योंकि कुकर में तो ये दस मिनट में हो जाता, पर ये समझ लो कि बीस मिनट तो लेगा। तो हमारा ये जो है सिलबट्टा है और इसमें हमारा जो अगला वर्क है, ये हमने थोड़ा सा एक चम्मच पिसा धना हुआ लिया है, ये हमने हरी मिर्च ली है और ये हरा धना है, इससे फ्लेवर और अच्छा आएगा। ये लहसुन आठ दस लहसुन है, ये लगभग एक डेढ़ इंच जो है हमने अदरक लिया है और इनको हम प्रॉपरली जो है पीसने वाले हैं। इसको हम प्रॉपरली ऐसे बिल्कुल महीन पीसेंगे, तब जाके इसमें ये जो है आपका वो पूरा बनेगा। अब इसमें काफ़ी मेहनती काम है, पर यह है कि आपको बिल्कुल देसी जो तड़का है उसका स्वाद मिलेगा। ये रहता है आपका इसमें।
तो ये इस तरह से बिल्कुल महीन और हमारा ये अदरक लहसुन आदि जो बिल्कुल देसी मसाला है वो पिस गया है और इसकी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, देखें आप। और ये हमारी दाल बिल्कुल ऐसे पक गई है कि हाथ लगाओगे तो बिल्कुल फिसल फिसल जाएगा हाथ। तो ये हमारी दाल तैयार है, अगला देखेंगे आप। तो कढ़ाई हमने चढ़ा ली है और उसमें ये तेल हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे और ये आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और थोड़ा सा हम इसमें अब ये जीरा पकने के बाद राई के दाने डाल देते हैं, उतना ही आधा चम्मच। और ये हमारा जायका जो है वो बिल्कुल अलग ही बनेगा। ये आपने बहुत ढेर सारी जो है रेसिपीज़ देखी होंगी, पर ये बिल्कुल नेचुरल है। ये सिलबट्टा का जो ग्रीन मसाला है, ये इससे जायका पे तो सिंपल ही आप दाल फ्राई अगर आप करेंगे तो लोग अंगुलियाँ चाटते रह जाएँगे। और ऐसे ही जो है आपका ये आज का जो है दाल भाजी बनने जा रहा है। तो ये हमारी जो दाल भाजी की जो डिश है बिल्कुल प्राकृतिक है और बहुत ही हेल्दी आपके सामने ये बन रही है। आप देखें इसको ग्रीन हमारा जो मसाला है वो पिंक पिंक होने, होने वाला है बिल्कुल, और ये पक रहा है बिल्कुल। जैसे ही हमारा ये मसाला पक जाता है तो इसके बाद फिर इसमें अगला अगला स्टेप ये होगा कि हम टमाटर की कटिंग जो है उसमें डाल देते हैं और ये मसाला बिल्कुल ऐसी तेज़ खुशबू छोड़ रहा है, ज्यों-ज्यों पकते जा रहा है त्यों-त्यों उसकी खुशबू जो है बता रही है कि ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता जा रहा है। तो यहाँ हमको बहुत ही उम्दा तरीके से हमको ये पका लेना है। एक लाइट भी बार-बार जा रही है दोस्तों, एक मोबाइल के माध्यम से जो है हमें वीडियो बनानी पड़ रही है। फिर भी हम आपके सामने जो है शुद्ध देसी हिसाब की और सेहतमंद रेसिपी आपके सामने रखते हैं। तो इसमें थोड़े से आप जो खान पान में परिवर्तन करेंगे तो आपकी सेहत जो है बनी रहेगी। और जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि आप कुकर का उपयोग करें, पर उस का जो मटेरियल है उसको आप प्रॉपरली कढ़ाई में फिर से फ्राई करके और अच्छे से भली भांति पका लें। अगर 10 मिनट आपने इसमें कढ़ाई में पका लिया है तो वो आपका दोष उसमें ख़त्म हो जाता है और उबली चीज़ जो है वो हानिकारक जो होती है वो हानि आपको नहीं पहुँच पाएगी। तो ये आप ध्यान रख लें। ये देखो हमने अच्छे तरह से अब ये हमारा टमाटर पक रहा है और स्टेप बाय स्टेप हम अपने जो है काम को आगे बढ़ाते जा रहे हैं, फिर गई।
तो ये आपने देखा कि टमाटर और जो हमारा सिलबट्टा का जो मसाला ग्रीन था वो बिल्कुल मैशअप हो गया है। अब इसके बाद हमें इसमें अपनी भाजी डाल देना है। भाजी आप कोई भी इस्तेमाल कर लीजिएगा, याद रखें आप चाहें तो इसमें पालक भाजी यूज़ कर लें, आप चाहें तो इसमें चने की भाजी यूज यूज कर लें। आपकी जो दाल भाजी के जो रेसिपी है वो इसी उसमें जाएगा, तो आपको इस पद्धति से आपको जो है वो बनानी चाहिए और बहुत ही लज, लज्जतदार जो है आपका दाल भाजी बनता है। और इसके लिए आपको ये मेरी जो रेसिपी है उसके स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे और फिर आपका ये आप देखेंगे कि स्वाद आपका जो है वो कितना गजब का है और स्वाद के अलावा ये सेहतमंद भी जो है होने वाली है ये। तो ये हमारा स्टेप आप देख रहे हैं, ये इसको हम थोड़ा सा अभी नीचे लगती है पर उसमें परेशानी नहीं है। दो दो तीन तीन मिनट के अंतर से हम इसको ढकते हैं और बस दो तीन बार इसको हम जो है चला लेते हैं। तो इसमें इसके जो नीचे लगने के चांसेस कम रहते हैं और वैसे भी हमारी ये हिंडालियम की मोटी कढ़ाई है तो उसमें परेशानी नहीं है। और ये आप देखें तो इसमें अब सिर्फ दाल डलनी है और ये पक गई है। अब हमारा इसमें बस आ, दो मिनट ही बाकी है, बाकी हमारी जो है दाल भाजी तैयार हो गई है। इसमें हमने पानी नहीं डाल रहे हैं क्योंकि ये हम सूखी बनाई है हमने और आधा किलो भाजी के पत्ते थे हमारे और इसमें
200 ग्राम मूंग दाल पका ली और ये दस लोगों के मान से बन गई है। अब आप इसमें चाहें तो ये बिल्कुल कंप्लीट वर्क हो गया है। एक लीटर पानी डाल के और थोड़ा सा पका लेंगे तो ये 20 लोगों के हिसाब से हमारी दाल भाजी तैयार हो जाती है। तो दोस्तों, ये बहुत ही सेहतमंद है।